हेलो मेरे प्यारे बच्चों और मेरे वीडियो को देखने वाले लोग जो ऑलरेडी केमिस्ट्री को बेटर करना चाहते हैं, उसमें बेस्ट परफॉर्मेंस देना चाहते हैं। खासकर मैं जो आज बात करने जा रहा हूँ, कुछ इंपॉर्टेंट इफेक्ट हैं जिसके बारे में, जिसे यहाँ पे Organic Chemistry में हम Electron displacement कंसेप्ट के नाम से जानते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि जब रिएक्शंस की शुरुआत होती है तो जाहिर सी बात है कि हर एटम के ऊपर कुछ चार्जेस होने चाहिए। कुछ चार्जेस क्या होते हैं, वो परमानेंट होते हैं, इंटरनल होते हैं। कुछ चार्जेस क्या हैं कि रिएजेंट के अटैक करने के बाद होते हैं। तो बेसिकली क्या चार्जेस का आना डिपेंड करता है कि जब उसमें Electron displacement कुछ हो तो। आखिर Electron displacement किस तरीके से होते हैं उसके बारे में डिटेल्ड स्टडी अब हम करने जा रहे हैं। सबसे पहले देखिए, हमेशा कंडीशन है कि जो भी केमिकल रिएक्शन उसके लिए हमारे लिए चार्जेस का रिक्वायर्ड होना बहुत ज़रूरी है। चार्जेस जनरेट कैसे होता है? डिस्प्लेसमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन की वजह से होता है। डिस्प्लेसमेंट कुछ इंटरनल होते हैं, कुछ बाहर से पार्टिकल या मॉलिक्यूल्स या आयंस के आने की वजह से हो पाते हैं। उस पर हमें ज़रा फोकस करना है, उसको जानने की कोशिश करना है। सबसे पहली बात अगर हम देखें तो इसमें पहला effect that is called internal and permanent effect जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जो बेसिकली पोलरिटी पर डिपेंड करता है। इसमें जो दो इफेक्ट आते हैं, बेसिकली दो एटम के बीच में जब इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस होगा उसकी वजह से चार्जेस का सेपरेशन होता है। उस चार्ज के सेपरेशन से दो इफेक्ट के बारे में पढ़ते हैं। एक का नाम होता है Inductive effect, एक का नाम होता है रेजोनेंस और मेसोमेरिक इफेक्ट। कुछ इफेक्ट ऐसे हैं जिसकी पॉसिबिलिटी डायरेक्टली बॉन्ड पोलरिटी से रिलेट नहीं करती, बट वो इफेक्ट कहलाते हैं hyper conjugation, percent of S character, Baeyer's angular strength. ये सारे इफेक्ट जो बात कर रहा हूँ बेसिकली ये कंपाउंड के अंदर पहले से मौजूद होते हैं। ये क्यों होते हैं? क्योंकि वहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है, एक तो बॉन्ड पोलरिटी की वजह से होता है, कुछ अदर प्रॉपर्टीज़ की वजह से ये इफेक्ट पाए जाते हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट पॉइंट हमने बात किया इंटरनल परमानेंट इफेक्ट, जिसमें आपके पास इंडक्टिव, रेजोनेंस और मेसोमेरिक, साथ में हाइपर कंजुगेशन और एस कैरेक्टर की बात मैंने की। इन सब के बारे में डिटेल हम आगे स्टडी करेंगे। सेकंड होता है एक्सटर्नल और टेम्पोररी इफेक्ट कहलाता है। इसमें देखिए कि चार्ज जो क्रिएट किया जाता है अक्सर न्यूट्रल मॉलिक्यूल प्रेजेंट होते हैं, नॉर्मली ये न्यूट्रल होते हैं, लेकिन जब रिएजेंट ऐड करते हैं तो उसकी कंडीशन रिएजेंट की वजह से क्या होता है, उसके अंदर चार्ज थोड़ा शिफ्टिंग होता है, जो पार्शियल होता है, टेम्पोररी होता है, थोड़े वक्त के लिए होता है। कोई इसमें चार्ज लेस स्पीसीज होते हैं बहुत, कोई स्टेबिलिटी के लिए ऐसा करना चाहता है कि चार्ज बनना चाहता है। उस इफेक्ट में आपका बेसिकली दो नाम आते हैं, एक का नाम होता है इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, एक का नाम होता है इंडक्टोमेट्रिक इफेक्ट। इलेक्ट्रोमेट्रिक इफेक्ट के बारे में अभी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खासकर JEE मेंस या NEET Exam के लिए, बट इलेक्ट्रोमेरिक के बारे में डिटेल जानना ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं जिसको आप यहाँ देख के समझ भी सकते हैं कि यहाँ पे ऐसा क्या हुआ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि क्लोरीन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर रहे हैं because of high electronegativity, it generate the partial negative. देखिए डेल्टा नेगेटिव और कंप्लीट नेगेटिव में बड़ा फर्क होता है। ये समझ एक तरह से कि एक लाख रुपए आपके पास प्रेजेंट है और एक पैसे की वैल्यू, ये भी बहुत ज़्यादा बता दिया मैंने, पॉइंट जीरो वन पैसे की वैल्यू समझ लीजिए। तो डेल्टा नेगेटिव का मतलब बहुत ही स्मॉलेस्ट चार्ज कहलाते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, तो ये इफेक्ट चलता रहता है कंपाउंड के अंदर, that is called permanent effect के नाम से हम जानते हैं।
कभी कभी क्या होता है कि डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, यहाँ पाई इलेक्ट्रॉन क्लाउड है, यहाँ नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट है। अक्सर मैं कहता हूँ कि होस्ट पे बेसिकली डिपेंड करता है कि वो क्या चार्ज अपीयर करेगा। होस्ट यहाँ पे हमारे पास डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा है, तो H प्लस आयन यहाँ पे अटैक कर सकते हैं। अटैक करने के बाद H क्या करेगा, जुड़ेगा इसके साथ। तो ये वाला इफेक्ट जो ऊपर वाला दैट इज कॉल्ड परमानेंट बताया। जब ये जुड़ने के बाद क्या होगा, पाई इलेक्ट्रॉन से एक इलेक्ट्रॉन खा जाएगा, एक में जुड़ जाएगा और यहाँ पे चार्ज जनरेट करेगा, that is called temporary effect. ये तब पॉसिबल होगा जब सामने कोई रिएजेंट प्रेजेंट होगा। इस तरह से हम परमानेंट और टेम्पोररी इफेक्ट को समझ सकते हैं। लेकिन नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है इंडक्टिव Inductive effect क्या है, हम उसके बारे में।
अब जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम लोग बात करने जा रहे हैं Inductive effect के बारे में। इसको आई इफेक्ट का मतलब इसके अंदर आई इफेक्ट दो तरह के होते हैं, हम प्लस माइनस दो तरह के आई इफेक्ट की बात कर सकते हैं यहाँ पे। वो प्लस आई इफेक्ट एक होता है प्लस आई इफेक्ट, एक होता है minus I effect, that is called inductive effect. दोनों के बारे में डिस्कशन करेंगे, प्लस और माइनस आई इफेक्ट कब होता है। सबसे पहले कहता है कि ये चार्जेस जो है बेसिकली इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस एटम जो प्रेजेंट होते हैं इनसाइड द, हम कह सकते हैं इनसाइड द कंपाउंड, अगर दो एटम के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस होगा तभी वहाँ पे हम Inductive effect की बात कर सकते हैं। इसमें होता क्या है देखिए, इसमें ख़ास बात क्या देखना है हमें कि ये Inductive effect डिस्टेंस पे डिपेंड करता है। पहली बात याद रखना है आपको हमेशा कि ये डिफरेंस बिटवीन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इस पे डिपेंड करता है, जितना ज़्यादा डिफरेंस ज़्यादा होगा ये इफेक्ट उतना ज़्यादा नज़र आएगा आपको। ये पोर्शन हमें याद रखना है इसके बारे में, फर्स्ट ऑफ ऑल डिफरेंस के बारे में। सेकंड कंडीशन हमें याद रखना है इसमें डिस्टेंस डिपेंडेंट है। इवन कि चार एटम के बाद, कार्बन के चार एटम के बाद ये नेग्लिजिबल होता है इफेक्ट। रेजोनेंस के लिए इसी के साथ एक रेजोनेंस इफेक्ट के बारे में आगे डिस्कस करेंगे हम डिटेल में। वो इनफाइनाइट जाता है, वो कार्बन के चेन लेंथ पर डिपेंड नहीं करता, कितनी लंबा चेन हो सब में रेजोनेंस इफेक्ट बराबर होता है। इंडक्टिव कार्बन चेन लेंथ पर डिपेंड करता है। पहले हम समझते हैं कि व्हाट इज inductive effect. अगर आप इस केस में आते हो, देखिए यहाँ पे कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड, पहला कंडीशन देखिए जहाँ सिग्मा बॉन्ड प्रेजेंट हुआ कार्बन कार्बन के बीच में, वहीं पे ये इफेक्ट हो सकता है। जैसे यहाँ पे देखिए सिग्मा बॉन्ड प्रेजेंट है कार्बन के बीच में, यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड प्रेजेंट है, यहाँ भी सिग्मा बॉन्ड प्रेजेंट है। ये सिर्फ carbon carbon sigma bond present होना चाहिए और ये उसके साथ एक फंक्शनल ग्रुप अटैच होती है, that is called functional group is present. ये हमें हमेशा ध्यान रखना है। फंक्शनल ग्रुप का एटम जो वो हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव हुआ, तो इस कार्बन और फ्लोरीन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस की वजह से फंक्शनल ग्रुप पे नेगेटिव चार्ज आएगा और कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव। पहला कार्बन कहलाता है आपका अल्फा, दूसरा कहलाता है बीटा, तीसरा कहलाता है गामा, चौथा कहलाता है डेल्टा। इस तरह से आप देखेंगे बस चार कार्बन तक इसका इफेक्ट नजर आता है। फर्स्ट में delta positive, second double delta positive, मतलब उससे थोड़ा कम, उससे थोड़ा कम, सबसे कम यहाँ पे चार्ज, सबसे मिनिमम पॉजिटिव चार्ज आपको चौथे कार्बन पे नजर आएगा।
सबसे ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज आपको फर्स्ट कार्बन पर नजर आएगा। तो आप देख रहे हैं कि जब इलेक्ट्रॉन की शिफ्टिंग हुई, इसका मतलब ये functional group is act as a electron withdrawing group, ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग बन चुका है, ये इलेक्ट्रॉन को पुल कर रहा है। तो फंक्शनल ग्रुप जितने भी प्रेजेंट होंगे कार्बन सिंगल बॉन्ड में, कोई भी फंक्शनल ग्रुप हो, उसके अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम जरूर होगा, जिसकी वजह से हम इसको इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप मानते हैं। और कार्बन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप बन जाता है, जो भी चेन जितना बड़ा से बड़ा चेन हो, that is called electron donating group. तो जो फंक्शनल ग्रुप आपके पास इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग नजर आ रहा है आपको, उस पे निगेटिव चार्ज आ रहा है, तो निगेटिव चार्ज को देख के आप कह सकते हैं that is called minus I effect. तो फंक्शनल ग्रुप के साइड से देखा that is called minus I effect कहलाएगा आपका। अगर इसी को आप कार्बन के साइड से देखें, that is called, इस साइड से that is called plus charge आ रहा है, इसको हम कहते हैं प्लस आई इफेक्ट। दोनों कंबाइंड इफेक्ट यहाँ पे चलते रहते हैं, that is called inductive effect कहलाता है। यही हमारा मेन चीज़ है। तो यहाँ पे इसीलिए कहते हैं कि there is a दोनों इफेक्ट चल रहा है, that is called plus I minus I, both are simultaneously एक साथ होते हैं। ये वहाँ होंगे जहाँ कार्बन कार्बन में सिंगल बॉन्ड के साथ फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होगा,
नहीं होगा, बट उसके अंदर सिग्मा बॉन्ड जो प्रेजेंट होगा डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड के अंदर, उसके अंदर ये इफेक्ट परमानेंट चलता रहता है, it is a purely permanent effect कहलाता है। तो हमेशा फंक्शनल ग्रुप के साइड से देखेंगे तो माइनस आई इफेक्ट और कार्बन चेन के side that is called plus I effect. तो functional group is act as electron withdrawing group and carbon chain is act as electron donating group. तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना है। यहाँ पे मैंने एक टेबल बनाया हुआ, देखिए इस टेबल को अगर आप देखें गौर से इस टेबल को, इस टेबल में आपको मैंने यहाँ पे अगर आप देखें इस चीज़ को तो आपको ये साफ नज़र आएगा। यहाँ पे बेसिकली इस ग्रुप के अंदर अगर आप देखें तो हमने प्लस आई और माइनस इफेक्ट वाले ग्रुप को यहाँ पे सजाया गया है, increasing order of, uh, decreasing order of the reactivity. ये माइनस आई इफेक्ट वाले ग्रुप हैं जो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग होंगे। सबसे नंबर वन पे आते हैं सी एच टू प्लस, उसके बाद ओ एच टू प्लस, उसके बाद एन आर थ्री प्लस, उसके N H three plus, N O two, C N, C H O, C O C H three. जैसे जैसे डाउनवर्ड जाएंगे इसके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी क्या होगी, वो डिक्रीज करती चली जाएगी। जैसे जैसे आप ऊपर की तरफ आएंगे इसकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग टेंडेंसी बढ़ जाएगी। आप देख रहे हैं मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, इसका मतलब कार्बन पे प्लस चार्ज आने के बाद इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है सी एच टू प्लस की। सबसे कम नज़र आएगा आपको इथीन, यहाँ पे नज़र आ रहा है C H double bond C H two अगर अटैच्ड है, डबल बॉन्ड की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी हम कह सकते हैं इन सब के रेस्पेक्ट में सबसे कम होगी। सेकंड पार्ट अगर आप देखें तो हाइड्रोजन को यहाँ पे बीच में रखा है, इसके अंदर कोई प्लस आई या माइनस इफेक्ट नहीं, इसे जीरो इफेक्ट माना जाता है। इधर आप आएंगे तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग टेंडेंसी बढ़ जाती है, that is plus I effect, electron donating group कह सकते हैं इसको आप। इसे अगर निगेटिव चार्ज है सी एच टू माइनस सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा, बिकॉज कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है as compare to nitrogen oxygen, तो electron donating donation tendency carbon की ज़्यादा होती है, इसलिए नंबर वन पे आते हैं। फिर आएंगे एन एच माइनस, फिर आएगा ओ माइनस, उसका सी ओ माइनस, उसके बाद टर्शरी कार्बन एनायन दिख रहा है आपको, उसका सेकेंडरी, उसके बाद प्राइमरी, उसके बाद मिथाइल सबसे कम इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होंगे। हमें इस ऑर्डर का बिल्कुल ख्याल रखना है कि प्लस आई इफेक्ट स्ट्रॉन्गर किस में होगा, माइनस इफेक्ट स्ट्रॉन्गर किस में ज़्यादा होगा। इस तरह से आप इसको ईमानदारी से देखना पड़ेगा इस पर, और अच्छे से इसके ऑर्डर को आपको याद करना पड़ेगा इस कंडीशन में। अब एक एग्जाम्पल यहाँ पे लिया हुआ दिखाई, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं आप, हमने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया हुआ है N H two C H two plus, N O two C H two plus, यहाँ पे कोई प्लस चार्ज नहीं है, C S three C S two plus. अगर आप देखें तो हम जानते हैं कि N O two is electron withdrawing group और N H two is also electron withdrawing group, but C S three is as a electron donating group because it can show plus I effect, it can show minus I, minus I effect. यहाँ पे सवाल पूछा गया कि आप देखिए जब इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आता है तो जाहिर सी बात है कि ये इलेक्ट्रॉन को पुल करना शुरू करेगा। पुल करने से क्या होगा कि यहाँ पे प्लस चार्ज और इंक्रीज़ कर जाएगा, यहाँ उससे कम कैपेसिटी से पुल करेंगे, यहाँ उल्टा वो इलेक्ट्रॉन डोनेट करेंगे ताकि पॉजिटिव चार्ज को मिनिमाइज कर जाए। तो जब भी कोई विड्रॉइंग ग्रुप होता है तो हमेशा याद रखना है इसको, जब भी कोई विड्रॉइंग ग्रुप प्रेजेंट होगा तो हमेशा ये क्या करेंगे, पॉजिटिव चार्ज को इंक्रीज़ करेंगे और उससे क्या होगा कि माइनस आई इफेक्ट यहाँ पे देखिए हमेशा पॉजिटिव चार्ज को इंक्रीज़ करता है। ये चीज़ हमेशा हमें ध्यान में रखना है। देखिए माइनस आई इफेक्ट को इंक्रीज़ कर रहा है ये। सिमिलरली आप आगे जाते हैं इसमें, अगर आप सेम एज अगर आप यहाँ पे आते हैं because of plus I effect, जो मिथाइल यहाँ प्रेजेंट दिखाई दे रहा है आपको, methyl group electron donating group है, जिसकी वजह से ये पॉजिटिव चार्ज को डिक्रीज करेगा, there is a plus I effect is increases. तो अगर हम स्टेबिलिटी की बात करें तो जाहिर सी बात है जहाँ प्लस चार्ज कम होगा, मिनिमाइज होगा, उसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी। तो थर्ड नंबर वाला जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को बढ़ा रहा है ताकि प्लस चार्ज को मिनिमाइज कर सके। ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि इसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। सेकंड पोजीशन पर एन एच टू आएगा, बिकॉज एन एच टू इससे कम विड्रॉइंग कैपेसिटी रखता है, यहाँ माइनस इफेक्ट थोड़ा कम होगा तो उससे थोड़ा सा स्टेबल होगा N H two C S two plus. सबसे हाईली अनस्टेबल कंडीशन में कोई नज़र आ रहा है आपको, वो होगा एन ओ टू प्लस। इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, यहाँ पे कंडीशन आप देखा जा सकता है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है आप इसको देखिए और समझ सकते हैं इससे आप। वो क्या है कि जब भी आपके पास, ये कहते हैं कि जब भी आपके पास यहाँ पे सेकंड पार्ट पर देखिए एग्जाम्पल यहाँ नीचे दिया हुआ मैंने, निगेटिव चार्ज डेंसिटी है, ये C S three C S two minus, N H two C S two minus और N O two C S two minus present है यहाँ पे। अगर यहाँ पे आप गौर करें तो आपको नज़र आएगा कि यहाँ पे इस केस में सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन होगा। तो अब इस कंडीशन में देखिए ये आपको माइनस चार्ज पहले से प्रेजेंट है, ये प्लस आई इफेक्ट शो करेगा, या माइनस चार्ज प्रेजेंट है ये माइनस आई शो करेगा, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग करेगा माइनस आई इफेक्ट, ये भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है और ये वाला इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है। तो जाहिर सी बात है नेगेटिव चार्ज को क्या चाहिए कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी थोड़ा कम करना है, शिफ्ट करना है, तो ज़्यादा स्टेबिलिटी वहाँ मिलेगी जहाँ नेगेटिव डेंसिटी कम होगा। तो माइनस आई इफेक्ट हमेशा नेगेटिव चार्ज की डेंसिटी को डिक्रीज करता है, तो एन ओ टू यहाँ पे सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा बिकॉज ये नेगेटिव चार्ज क्लाउड को पुल कर पाता है और स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है। उसके बाद नेक्स्ट नंबर पे एन एच टू आएगा, N H two C S two minus, because इसके इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग पावर थोड़ी कम होती है बट एन ओ टू से कम, तो second one is the one is this one. And third number पे अगर आप देखें तो यहाँ मिथाइल ग्रुप, बिकॉज यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ऑलरेडी पहले से ज़्यादा है और ये प्लस आई इफेक्ट क्या करेंगे, इसकी नेगेटिव चार्ज को और बढ़ाएंगे, इसकी अनस्टेबिलिटी और बढ़ेगी। तो इसका मतलब प्लस आई इफेक्ट और माइनस आई इफेक्ट की वजह से क्या होता है कि यहाँ पे डेंसिटी के शिफ्टिंग की बात यहाँ नज़र आती है। तो हमें इस चीज़ को बहुत अच्छे से यह ध्यान देना पड़ेगा कि प्लस और माइनस आई इफेक्ट में कौन सा ग्रुप प्रेजेंट होता है, कौन सा प्लस आई कौन सा माइनस आई करता है। तो चार्ज की शिफ्टिंग बेसिकली प्लस और माइनस आई कंडीशन में दोनों पे डिपेंड करती है। आई होप आपको नेक्स्ट टाइम में कुछ रूल बताऊंगा इसके, वो नेक्स्ट वीडियो में आपको।